हेलो दोस्तों, welcome to movie Galaxy. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 2015 की विजन्स मूवी। ये एक American supernatural horror movie है जिसे आईएमडीबी पर 5.3 की रेटिंग मिली है। ईवी और उसका पति डेविड एक नए घर में शिफ्ट होते हैं और इसके बाद ईवी को उस घर में अलौकिक शक्तियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि उसे महसूस होता है कि उस घर में उसके अलावा और भी कोई मौजूद है और किसी के फुसफुसाने की और चिल्लाने की आवाज़ें भी उसे सुनाई देती हैं, पर कोई उसके बातों का यकीन नहीं करता। सबको लगता है कि ईवी पागल है और ये सब उसका हेलुसिनेशन है। लोग उसका यकीन नहीं करते क्योंकि एक साल पहले ईवी के साथ एक हादसा हुआ था जिसके बाद वो डिप्रेशन में चली गई थी। तो चलिए जानते हैं उस हादसे का और इन अजीब घटनाओं का क्या कनेक्शन है। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। फिल्म की शुरुआत में हमें ईवी दिखती है जो हॉस्पिटल में थी और उसका एक्सीडेंट हुआ था। जिस दूसरी कार से उसका एक्सीडेंट हुआ था उसमें छोटा बच्चा भी था जो उस एक्सीडेंट में मारा गया था। इस बात को याद करके ईवी रोने लगती है और फिर कहानी एक साल आगे बढ़ के प्रेजेंट में आती है जहां ईवी तीन महीने प्रेग्नेंट थी। उसके पति डेविड ने उसके लिए एक नया घर खरीदा था जिसके आसपास वाइन यार्ड था। डेविड ईवी को बस खुश देखना चाहता था जिसे वो पुरानी यादें भुला सके, क्योंकि उस हादसे के बाद ईवी डिप्रेशन में रहने लगी थी। पर ईवी की प्रेगनेंसी की वजह से वो दोनों बहुत खुश थे और अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत करना चाहते थे। डेविड की दोस्ती इमिलो नाम के एक इंसान से होती है जो उसे खेती करने में मदद करता है। उस घर में सुबह ईवी को कैटल यानी कॉफ़ी के बर्तन की सीटी सुनाई देती है जिससे वो हैरान हो जाती है, पर वो उसे नज़रअंदाज भी कर देती है। शाम को नए घर की खुशी में वो सब लोगों को पार्टी देते हैं। उस पार्टी में हेलेना नाम की एक औरत आई थी जो एक डिस्ट्रीब्यूटर थी। ईवी उसका welcome करती है। हेलेना ईवी से उसकी प्रेगनेंसी और पॉटर फैमिली के बारे में पूछती है। पॉटर फैमिली उस घर में उनसे पहले रहा करती थी। तब ईवी हेलेना को कहती है कि मैंने बस उनके बारे में सुना है, उन्हें कभी देखा नहीं। हेलेना के अलावा उस पार्टी में एक और आदमी आया था जिसका नाम था विक्टर नेपोली, जो उस टाउन में वाइन बेचता था। हेलेना वॉशरूम जाने के बहाने ईवी के घर में जाती है और कुछ देर बाद ईवी भी घर में जाती है तो वो हेलेना को कुछ अजीब पोजीशन में कुछ विस्परिंग करते हुए देखती है। तो ईवी उसे आवाज़ देकर होश में लाती है। तब हेलेना ईवी पर गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। रात को ईवी हेलेना की इस अजीब हरकतों के बारे में डेविड को बताती है। हेलेना को इस तरह देखकर ईवी को लगता था कि शायद वो पजेस है और वो हैरान थी कि उसकी प्रेगनेंसी के बारे में हेलेना को कैसे पता था, क्योंकि ना ही डेविड ने और उसने उसकी प्रेगनेंसी के बारे में किसी को बताया था। उसी रात ईवी को सपना आता है कि उसका पेट कटा हुआ है और उसमें से बहुत सारा खून बह रहा है और उसी वक्त बेड के ऊपर की बनी मेटल की डिजाइन उसके चेहरे में आके लगती है। इस सपने से उसकी आंखें खुलती हैं। सुबह वो अपने चेकअप के लिए डॉक्टर के पास जाती है। डॉक्टर कहते हैं कि सब नॉर्मल है, क्या तुम्हें कोई और प्रॉब्लम है?
तब ईवी बताती है कि उसे कुछ अजीब डरावने सपने आते हैं और उसे ड्राइविंग से अब भी डर लगता है। डॉक्टर उसे साइकेट्रिस्ट के पास जाने की सलाह देते हैं। उस कार एक्सीडेंट के बाद ईवी को पीटीएसडी सिम्टम्स थे। डॉक्टर की इस सलाह पर ईवी कहती है कि मैं ऐसी कोई हरकत नहीं करूंगी जिससे बच्चे को कुछ भी तकलीफ हो, और वो साइकेट्रिस्ट के पास जाने से मना करती है। पर डॉक्टर के कहने पर वो टाउन में एक योगा क्लास ज्वाइन करती है। उस योगा क्लास में ईवी की मुलाकात सैडी से होती है। सैडी भी ईवी की तरह तीन महीने की प्रेग्नेंट थी। उन दोनों में अच्छी दोस्ती हो जाती है। एक दिन अपने प्रॉपर्टी में टहलते वक्त ईवी को एक पॉन्ड के पास कोई परछाई और किसी की लाश तैरते हुए नजर आती है, जिससे वो डर जाती है और उसके घर के नज़दीक रहने वाले एक आदमी के ऊपर उसको शक होने लगता है, जिसके हरकतें उसे अजीब लगती हैं। तो ईवी उसके ऊपर नज़र रखना शुरू करती है। वो डेविड को इस सब के बारे में बताती है, पर डेविड को ऐसे ही बेवजह किसी पर नज़र रखना गलत लगता है। रात में ईवी को अपने घर के बाहर कोई शख्स काले कपड़ों में नज़र आता है, जिसका चेहरा ईवी को बिल्कुल दिखता नहीं, जो दूसरे ही पल में बिल्कुल उसके दरवाजे के बाहर खड़ा हुआ उसे दिखता है। जब तक डेविड वहां पहुंचता है तो वो वहां से गायब हो जाता है और डेविड को यह सब ईवी का वहम लगता है, क्योंकि उनके लिए वो घर वो जगह नहीं थी। दूसरे दिन इस सब के बारे में ईवी सैडी को बताती है। वो कहती है कि वो तुम्हारा वहम नहीं हो सकता, इस एरिया में बहुत से चोर भटकते रहते हैं, हो सकता है कि वो कोई चोर हो। उस वक्त ईवी सैडी को एक साल पहले हुए हादसे के बारे में बताती है, जिसका जिम्मेदार वो खुद को मानती थी और इस वजह से वो डिप्रेशन में रहने लगी थी। पर जब उसे पता चला कि वो प्रेग्नेंट है तब उसे ज़िंदगी जीने की नई उम्मीद मिली थी। ईवी जब योगा क्लास से घर लौटती है तब उसे घर में एक गन पड़ी हुई दिखती है और उसके घर का दरवाज़ा भी कोई ज़ोर ज़ोर से खटखटाता है और टेबल पर रखी हुई सारी वाइन की बोतलें अपने आप टूट जाती हैं और पहले टेबल पर नॉर्मल पड़े हुए कॉइन कुछ इस तरह से खड़े हुए उसे दिखते हैं। ये सब देख के ईवी डेविड को आवाज़ देती है, पर जब डेविड आता है तब ये सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं। पर दरवाजे पर अभी भी कोई था। दरवाजे पर लियो कॉट्रेल नाम का एक आदमी था। लियो का ऑलिव ऑयल का बिजनेस था। ये लियो वही इंसान था जिस पर ईवी नज़र रख रही थी और अब ये डेविड का दोस्त बन चुका था। इन सभी विजन्स की वजह से ईवी परेशान हो रही थी। जब ईवी फिर से चेकअप के लिए जाती है तब डॉक्टर उसे इन हेलुसिनेशन के लिए दवाई लेने की सलाह देते हैं, पर ईवी ये मानने को तैयार नहीं थी कि ये सब उसका हेलुसिनेशन है। वो अपनी बात पर अड़ी रहती है कि वो ठीक है और उसे किसी दवाइयों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ईवी इसलिए भी डरती थी कि कहीं उन दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट बच्चे पर ना हो। रात को सैडी और उसका पति बेन ईवी के घर डिनर के लिए आते हैं, पर वहाँ डेविड और ईवी का झगड़ा हो जाता है। ईवी परेशान थी कि डेविड उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था। वो सैडी को कहती है कि यहाँ पर ज़रूर कुछ गलत है।
और वो मेरा इमेजिन नहीं है। तो सैडी उसे कहती है कि शायद ये घर हॉन्टेड हो सकता है। तो दोनों दूसरे दिन सुबह प्रॉपर्टी डीलर के पास जाते हैं, पर उन्हें उस प्रॉपर्टी और उससे जुड़े किसी भी हादसे के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती। जब ईवी घर आती है तब उसे फिर से किसी की आवाज़ें सुनाई देती है, जो उसे कहती है, हेलो ईवी, तुमसे मिलकर खुशी हुई। वो बाहर जाके देखती है उसके घर का दरवाज़ा उसे खुला मिलता है और जंगल से किसी के रोने चिल्लाने की आवाज़ें आती है। ये आवाज़ें नहीं नहीं करके चिल्ला रही थी और बाद में गोली चलने की आवाज़ भी आती है। ईवी को उस घर का पास जानना ज़रूरी था। वो डेविड से कहती है कि ये मेरी इमेजिनेशन या और कुछ नहीं, बल्कि ये एक सुपर नेचुरल है। तब डेविड उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हारे साथ पिछले साल जो हादसा हुआ था ये सब उसी की वजह से हो रहा है, उसके लिए तुम अपने आप को दोषी मानना छोड़ दो, सब ठीक हो जाएगा। फिर डेविड ईवी के करीब जाने की कोशिश करता है, पर ईवी को उस वक्त डेविड में वही काले कपड़े वाला शख्स दिखता है, जिस वजह से वो डर कर उसे धक्का मार देती है। इस तरह से वो मिस्टीरियस फिगर बार-बार दिखने से ईवी और डेविड के बीच झगड़े होने लगते हैं। तब परेशान होकर ईवी दूसरे कमरे में जाती है। तब उसके घर में रखा हुआ स्टैचू अपने आप ईवी की तरफ बढ़ने लगता है और ईवी कांच के दरवाजे से बाहर गिर जाती है। ईवी एक फैशन डिजाइनर थी, इसलिए उसके घर में इस तरह के स्टैचू मौजूद थे। सुबह वो डॉक्टर के पास जाके चेकअप करवाती है, पर सब नॉर्मल था। इस हादसे के बाद ईवी हेलुसिनेशन की गोलियां लेना शुरू करती है। ऐसे दिन हफ्ते गुजरते हैं और ईवी को वो काले कोट वाला शख्स भी दिखना बंद हो जाता है। फिर एक दिन कैफे में ईवी की मुलाकात सैडी से होती है। ईवी सैडी को बताती है कि दवाई लेने से उसके हेलुसिनेशन बंद हो गए हैं, पर सैडी को उसका ये दवाई लेना गलत लगता है। वो ईवी से कहती है कि तुम्हारा इस तरह दवाई लेना तुम्हारे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे पति के लिए फ़ायदेमंद है। सैडी ये इस तरह से कहती है कि मानो वो दोनों के बीच फूट डालना चाहती हूँ। फिर उसी कैफ़े के बाहर ईवी को डेविड और उसके साथ एक औरत दिखती है, पर जब वो वहाँ जाती है तब वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। इस घटना के बाद ईवी को डेविड पर शक होने लगता है और वो डेविड के वर्क रूम की तलाशी लेती है। तब उसे वर्क रूम में कुछ अजीब तस्वीरें मिलती हैं। इस वजह से ईवी गोलियां खाना बंद करती है। सुबह उसके पोस्ट बॉक्स में किसी जेन पोर्टर नाम की एक औरत के लिए लेटर आया था। वो किसी बिल की कॉपी थी जो दुकानदार ने उस पते पर भेजी थी। जेन ने कुछ किताबें खरीदी थी और वो उन किताबों के बिल की कॉपी थी। वो सभी किताबें भूत और सुपरनेचुरल पावर जैसे सब्जेक्ट पर मंगवाई थी। वो बिल देख के ईवी जेन को कॉल करती है और फिर उसे उस घर के बारे में और उसके एक्सपीरियंस के बारे में पूछती है, क्योंकि उसे लगता है कि उस घर में रहते वक्त जेन ने भी कुछ महसूस किया होगा। वो जेन को बताती है कि मुझे तुम्हारे बारे में हेलेना से पता चला। जेन भी हेलेना को जानती थी, तो जेन ईवी को हेलेना से मदद मांगने को कहती है। ईवी को लगता है कि सच में उस घर में कुछ ना कुछ है, तो वो अपनी सारी दवाइयाँ फेंक देती है। थोड़ी देर बाद ईवी के किचन की कांच अपने आप टूट जाती है।
और केटल की सीटी फिर से बजने लगती है और उसे फिर से अजीब आवाज़ें सुनाई देती है और ईवी नीचे गिरती है जैसे किसी ने उसे धक्का मारा हो। पर फिर से खिड़की को देखने पर उसे कांच बिल्कुल अच्छी हालत में दिखाई देती है। शाम को ईवी हेलेना से मिलने उसके ऑफिस चली जाती है। वो हेलेना से कहती है कि मैंने जेन पॉटर से बात की, मैं अपने बच्चे के लिए फिक्रमंद हूँ, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। और हेलेना उसे दिलासा देकर कहती है कि डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करूँगी। हेलेना ईवी को बताती है कि मैं जब तुम्हारे घर आई थी तब मुझे कुछ अनजान शक्तियाँ वहाँ पर महसूस हो रही थी जो बहुत एंग्री डरी हुई थी। फिर ईवी हेलेना को उस पॉन्ड के पास ले जाती है जिसके पानी में उसने कोई साया देखा था। हेलेना अपनी शक्तियों से कुछ करके उन अनजान शक्तियों से कनेक्ट होने लगती है, पर उस पानी से मानो कोई लाश बाहर आते हुए उन्हें दिखती है। तो दोनों वहां से डर कर ईवी के घर जाते हैं। हेलेना उसे बताती है कि उस प्रॉपर्टी पर ज़रूर कुछ बुरा और भयानक वाकया हुआ है। वहीं पर हेलेना को उसके बेटी का फ़ोन आता है तो उससे बात करने के लिए ईवी उसे प्राइवेसी देती है और किचन में चली जाती है। किचन में ईवी की नज़र एक वाइन की बोतल पर जाती है जिस पर उनके घर की फ़ोटो लगी थी और उस वाइन बनाने वाले इंसान का नाम था, उस पर नाम था नेपोली। और फिर से ईवी को विसिल की आवाज़ आती है और मानो कोई बातें कर रहा हो ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं। तो वो उसे देखने हॉल में जाती है, पर हेलेना वहाँ मौजूद नहीं थी और अचानक से ईवी के पास की दीवार पर किसी के पंजे के निशान आते हैं जो खून से भरे हुए थे और घर का सामान यानी कुर्सी और लैंप अपने आप हिलकर उसके रास्ते में आते हैं, जिस वजह से ईवी काफ़ी डर जाती है। हेलेना ईवी के बेडरूम में अजीब हालत में नीचे पड़ी थी। हेलेना को हार्ट अटैक आया था। ईवी जल्द से जल्द एम्बुलेंस को कॉल करती है। तब हेलेना ईवी को पकड़ के कहती है, जैसा तुम सोच रही हो वैसा नहीं है, वो तुम हो। ऐसी कुछ मिस्टीरियस बात करके हेलेना मर जाती है। हेलेना की मौत से ईवी बहुत दुखी होती है। जब हेलेना की डेड बॉडी वहां से ले जा रहे थे तब वहां खड़े हुए इमिलो के खेत में काम करने वाली मजदूर औरत कोई अजीब डॉल निकालकर उसे हवा में हिलाते हुए कुछ मंत्र पढ़ती है। ये सब देख के ईवी उसे पूछती है कि ये सब क्या है। वो औरत कहती है, ये एक प्रोटेक्शन है इविल से बचने का, जब से तुम यहाँ आई हो वो बहुत शक्तिशाली हो गए हैं। और उसी रात ईवी वो घर छोड़कर जाने का फैसला करती है और डेविड को उन तस्वीरों के बारे में भी पूछती है, जिस पर डेविड कहता है कि ये तस्वीर इमिलो के खेत में काम करने वाले मजदूरों ने उसे दी है, ये उनके कल्ट से जुड़ा है जिन पर ये सब लोग विश्वास करते हैं। रात को ईवी वहां से चली जाती है और एक रात बाहर ही कहीं होटल में रुकती है। वो सैडी को कॉल करके बताती है इस सब के बारे में और उस घर के बारे में और जानकारी पाने के लिए वो नेपोली के पास जाती है। ये वही विक्टर नेपोली था जो उनके पार्टी में शामिल हुआ था। विक्टर के ग्रेट ग्रैंडफादर ने वो घर 1881 में बनाया था और उनके परिवार वालों को भी इसी तरह के अजीब आवाज़ों और हादसों का सामना करना पड़ा था, जिसे समझना उनके लिए नामुमकिन था। जब यह सब उनके साथ हुआ था तब वो बहुत छोटा था, जिसके बारे में उसे कुछ याद नहीं और जो जानकारी मिली थी वो बस उसके दादी से उसे मिली थी। उसके ग्रेट ग्रैंड मदर ने वो घर जलाया था उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर वो घर छोड़ना नहीं चाहती थी, तो उसने एक मीडियम चुना, यानी उस घर में होने वाले हादसों के बारे में जानने के लिए उसने दूसरी दुनिया के लोगों से कांटेक्ट किया। तब उन्होंने कुछ स्केच बनाए थे। वो स्केच नेपोली ईवी को दिखाता है और ईवी हैरान हो जाती है वो स्केच देख के, क्योंकि वो स्केच ईवी और डेविड का था। वो डेविड को कॉल लगाकर उस घर से बाहर आने को कहती है, पर डेविड उसे वही बुलाता है उसे पिकअप करने के लिए। और जब ईवी वहाँ जाती है तब उस घर में ईवी के एक दोस्त एलिन, डॉक्टर और वो औरत मौजूद थी जो डेविड के साथ उसने कैफ़े में देखी थी। उस औरत का नाम था विक्टोरिया। वो डेविड की फैमिली थेरेपिस्ट थी। इन सब लोगों को डेविड ने बुलाया था क्योंकि उसे लगता है कि ईवी अब पूरी तरह से पागल हो गई है। विक्टोरिया ईवी को कहती है, hello Evie, so nice to finally meet you. उसकी ये बात सुनकर वो हैरान में पड़ जाती है क्योंकि यही आवाज़ उसने कुछ दिन पहले सुनी थी और वो सबको उस घर से बाहर चलने के लिए कहती है, पर कोई भी उसकी बातों पर यकीन नहीं करता। और फिर ईवी को किचन में से कैटल की आवाज़ सुनाई देती है जो इस बार वहाँ सच में रखा था। ये देख के ईवी कहती है, इट्स टू नाइट। बाहर आके वो देखती है कि विक्टोरिया कुछ कॉइन्स को टेबल पर उसी तरह से खड़ा कर रही थी जैसा उसने कुछ दिन पहले देखा था। वो डेविड को कहती है कि आज रात ज़रूर कुछ होगा, हमें इस घर को छोड़ के यहाँ से चले जाना चाहिए। तभी दरवाज़ा कोई ज़ोर ज़ोर से खटखटाता है। वो दरवाज़ा खोलने को मना करती है, पर फिर भी डेविड वो दरवाज़ा ओपन करता है। दरवाजे पर वही शख्स दिखता है जिसे उसने कुछ दिन पहले अपने घर के बाहर देखा था। वो काले कपड़े पहने हुआ शख्स वो और दूसरा कोई नहीं बल्कि सैडी थी, जो कहती है हम अस्पताल जा रहे थे, रास्ते में उसे तकलीफ होने लगी। सैडी के साथ उसका पति बेन भी आया था। ईवी किचन में जाके पुलिस को कॉल करने लगती है, पर डेविड उसे मना करता है। वो डेविड को कहती है यहाँ कोई घोस्ट नहीं, मुझे प्रीमोनेशन हुआ था, मेरा यकीन करो। तभी वहाँ सैडी आती है और उन पर गन तान देती है और उन्हें लिविंग रूम में ले जाती है, जहाँ पर उसका पति बाकी लोगों को अपने बंदूक का निशाना बनाए था। और तभी वहाँ से विक्टोरिया भागने की कोशिश करती है और उसे मारते वक्त बेन की गोली से वाइन की बोतल टूट जाती है और खून से रंगे हुए विक्टोरिया के हाथों के निशान उस दीवार पर पड़ते हैं। ये बोतल का टूटना और हाथों के निशान ईवी ने इससे पहले देखे थे। डेविड बेन की बंदूक छीनने की कोशिश करता है और ईवी सैडी की। तब सैडी के हाथों से डॉक्टर को गोली लगकर उसकी मौत हो जाती है और सैडी के हाथों से बंदूक उसी जगह जाके गिरती है जहां कुछ दिन पहले ईवी ने उसे देखा था। इसी बीच एलिना वहां से भागकर घर से बाहर जाती है और बेन उसे मारने के लिए उसका पीछा करता है और सैडी ईवी को मारने उसके पीछे किचन में जाती है, पर वहां डेविड आके उसे बचाता है, जहां पर सैडी को चाकू लगता है। तब वहां पता चलता है कि सैडी असल में प्रेग्नेंट नहीं है, वो बस नाटक कर रही थी और सैडी ही डेविड को पेट में चाकू मारकर उसे घायल करती है और वो ईवी की तरफ बढ़ती है उसे मारने के लिए, पर ईवी उस स्टैचू को उसकी तरफ ढकेल कर उसे खिड़की से बाहर गिराती है, जिस तरह से वो खुद कुछ दिन पहले बाहर गिरी थी और वो भी घर से बाहर भाग जाती है। भागते वक्त ईवी देखती है कि बेन एलिना को मार रहा है और एलिना नहीं नहीं करके नो नो करके चिल्ला रही है, जिसके बाद बेन उसे गोली का निशाना बनाता है। ये हादसा भी ईवी ने कुछ दिनों पहले सुना था। घर से बाहर जाकर वो जंगल में छुप जाती है, जहाँ पर लियो आता है। उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती है तो वो जानने के लिए उनके घर के बाहर आता है, पर बेन उसे भी गोली मारकर पॉन्ड में फेंक देता है, जहाँ पर ईवी को कुछ दिन पहले कोई लाश दिखी थी। फिर वो दोनों ईवी को पकड़ के घर लाते हैं, जहाँ वो ईवी को घसीटते हुए ले जाते हैं और अपने आप को रोकने के लिए ईवी कुर्सी और लैंप पकड़ती है। ये वही मोमेंट था जहाँ पर ईवी के रास्ते में अपने आप कुर्सी और लैंप आते हैं, जब वो हेलेना के साथ थी। अब यहाँ तक पूरी कहानी क्लियर हो जाती है कि ईवी जो देख रही थी, जो सुन रही थी, वो एक प्रीमोनेशन यानी एक पूर्वाभास है और वो अननोन पर्सन सैडी थी जो उसे दिखाई दी थी, पर उसका ऐसा करने का मकसद अब तक सामने नहीं आया था। सैडी ईवी को बेड पे बांध देती है और एक ब्लेड से उसका पेट काटने लगती है और उसे कहती है कि मैं तुमसे तुम्हारा बच्चा छीनना चाहती हूँ, क्योंकि तुमने मेरे बेटे को मुझसे अलग कर दिया था। उस एक्सीडेंट में मैंने अपने बेटे को खो दिया था जो तुम्हारी वजह से हुआ था, और अब मैं फिर से माँ नहीं बन सकती। मेरा बेटा मेरी ज़िंदगी था जिसे तुमने मुझसे छीन लिया। अब तुम भी वही दर्द महसूस करोगी जिसे मैंने महसूस किया है। मैं तुम्हारा बच्चा तुमसे छीन लूंगी। ये कह के वो ईवी के पेट को काटने लगती है और ईवी अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करती है और बेड से बंधे हुए उसके हाथ खुलने लगते हैं, जिसके साथ वो मेटल डिजाइन का टुकड़ा भी टूट जाता है और ईवी का एक हाथ छूट जाता है और वो उस मेटल के टुकड़े के साथ सैडी के गले पर वार करती है। ये बिल्कुल उसी तरह होता है जैसा उसने सपने में देखा था, बस इस वक्त उसकी जगह सैडी थी। गला काटने पर खून बहने की वजह से सैडी की मौत हो जाती है और ये सब देखकर बेन बहुत गुस्सा होता है और बेन ईवी का गला घोटने लगता है, पर डेविड उसे गोली मारकर उसे मार देता है और इस तरह से ईवी बच जाती है। एक साल पहले ईवी की गाड़ी के साथ जिस कार का एक्सीडेंट हुआ था, उस सामने वाली कार में सैडी और उसका बच्चा था, जिसमें उसका बच्चा मर जाता है। उसका बदला लेने के लिए सैडी ईवी से दोस्ती करती है और वक्त आने पर उसे उसका बच्चा छीनना चाहती थी, पर वो नाकामयाब रहती है। और फिल्म की एंड में हम देखते हैं कि उन्होंने वो घर बेच दिया था, जिसके बाद प्रॉपर्टी डीलर और एक नए कपल को वो घर दिखाने ले आता है और तभी वहाँ कुछ कॉइन्स दिखते हैं जो उसी तरह से खड़े होते हैं। फिल्म यही खत्म हो जाती है। यानी कहीं ना कहीं वो जगह ही कुछ शक्तियों से भरी थी जो वहाँ रहने वालों को होने वाले हादसों के बारे में आगाह कर रही थी। बस ज़रूरत थी उसे समझने की। बस ये वीडियो यहाँ तक ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।